Hello friends, welcome to our YouTube channel nature advisor. स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं करेले से होने वाले फ़ायदों के बारे में। करेला स्वाद में भले ही कड़वा लगता है, लेकिन इससे होने वाले फ़ायदे बहुत ही मीठे होते हैं। तो आइए जानते हैं करेला खाने से क्या क्या लाभ होता है। सबसे जो पहली चीज़ है कि करेले में फास्फोरस पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। यह कफ, कब्ज और पाचन संबंधित समस्याओं को दूर करता है। इसके सेवन से भोजन का पाचन ठीक तरह से होता है और भूख भी खुलकर लगती है। अस्थमा की शिकायत होने पर करेला बेहद फायदेमंद होता है। दमा रोग में करेले के बगैर मसाले वाली सब्जी खाने से लाभ मिलता है। करेले का जूस पीने से लीवर मजबूत होता है और लीवर की सभी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं। प्रतिदिन इसके सेवन से एक सप्ताह में परिणाम आने शुरू हो जाते हैं। इससे पीलिया रोग में भी लाभ मिलता है। पेट में गैस बनने या अपच होने की समस्या से करेले का रस का सेवन करना हमारे लिए उत्तम रहता है, जिससे लंबे समय के लिए यह बीमारी दूर हो जाती है। करेले की पत्तियों या फल को पानी में उबालकर इसका सेवन करने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ती है और किसी भी प्रकार के संक्रमण ठीक हो जाते हैं। उल्टी, दस्त या हैजा हो जाने पर करेले के रस में काला नमक मिलाकर पीने से तुरंत आराम मिलता है। जलोदर की समस्या होने पर भी 2 चम्मच करेले का रस पानी में मिलाकर पीने से लाभ होता है। लकवा या पैरालिसिस में भी करेला बहुत ही कारगर उपाय है। इसमें कच्चा करेला खाने से रोगी के लिए काफ़ी फायदेमंद होते हैं। खून साफ करने के लिए भी करेला अमृत के समान है। डायबिटीज में यह बेहद असरकारक माना जाता है। मधुमेह में 1/4 कप करेले का रस, उतने ही गाजर का रस पीने पर लाभ होता है। खूनी बवासीर यानी पाइल्स की समस्या में करेला अत्यंत लाभदायक है। 1 चम्मच करेले के रस में आधा चम्मच शक्कर मिलाकर पीने से काफ़ी आराम मिलता है। गठिया व हाथ पैरों में जलन होने पर करेले के रस का मालिश करना चाहिए। कैंसर से लड़ने के लिए करेले का रस का सेवन बहुत ही लाभकारी सिद्ध होता है। नींबू के रस के साथ करेले के रस का चेहरे पर लगाने से मुहासे ठीक हो जाते हैं और कभी भी त्वचा रोग नहीं होता है। हार्ट से संबंधित समस्याओं के लिए करेला एक बेहतर इलाज है। यह हानिकारक वसा को हृदय की धमनियों में जमने नहीं देता, जिससे रक्त संचार व्यवस्थित रूप से चलता रहता है और हार्ट अटैक की संभावना नहीं होती है। एक स्टडी के मुताबिक करेले का जूस मोटापा कम करने में मदद करता है। यह इंसुलिन को एक्टिव करता है, जिससे शरीर में होने वाले शुगर फैट को कम करता है। इससे चर्बी को कम करने और फैट कंट्रोल करने में मदद मिलती है। इसके अलावा करेले में काफ़ी कम कैलोरी होती है, जिससे कैलोरी कंट्रोल में रहती है और वजन नहीं बढ़ता। करेले का जूस ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में भी काफ़ी मदद करता है। इसमें चेराटिन नामक एक कंपाउंड होता है जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। खाली पेट करेले का जूस पीने से डायबिटीज़ में काफ़ी फ़ायदा होता है।
करेले का जूस आंखों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है, क्योंकि इसमें बीटा कैरोटीन होता है जो आंखों से संबंधित बीमारियों को दूर करने व आंखों की रोशनी को बढ़ाने में मदद करता है। करेले का जूस पथरी किडनी को बाहर निकालने में मदद करता है। इसके अलावा यह स्किन संबंधित बीमारियों जैसे उल्टी, दस्त, गैस की समस्या, पीलिया, गठिया और मुंह के छालों में भी आराम दिलाता है। करेले में एंटी माइक्रोबियल और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है जो खून को साफ करने में मदद करता है। इस वजह से एक्ने और पिंपल जैसी समस्याएं नहीं होती हैं। करेले का जूस पीने से स्किन पर ग्लो आता है क्योंकि इसमें विटामिन ए, सी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। साथ ही यह रिंकल्स भी दूर करता है। अब दोस्तों बात करते हैं करेले से होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो बहुत अधिक मात्रा में करेले का सेवन करने से पेट में दर्द और दस्त की समस्या हो सकती है। ऐसी परेशानी में आपको चावल या घी का सेवन करना चाहिए और अगर बहुत ही ज़्यादा समस्या है तो किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक से परामर्श लें। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको बहुत सारी नई जानकारी दी है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप ऐसी ही स्वास्थ्य संबंधी वीडियो प्रतिदिन चाहते हैं तो बेल आइकन जरूर प्रेस करें। Thank you for watching video guys, thank you very much.